नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Technical Guru Kolekar में। तो चलो दोस्तों, मैं आज आपको इस वीडियो में अपने घर की जो वॉशिंग मशीन है, उस वॉशिंग मशीन की आपकी जो सर्विसिंग है, वो सर्विसिंग आप खुद कैसे घर पे कर सकते हो बिना टेक्नीशियन को बुलाए, ये इस वीडियो में पूरा प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूँ। दोस्तों क्या होता है ना कि अगर टाइम पे वॉशिंग मशीन की सर्विसिंग नहीं की जाती है तो प्रॉब्लम क्या होता है कि जो उसकी स्पीड है, स्पिन की जो स्पीड है वो धीमी होती है। और दूसरी बात ये होती है कि कपड़े धोने के बाद भी उस पर स्मेल आने लगती है, और नहीं तो क्या होता है कि मिट्टी के छोटे-छोटे कण उसमें आके उस कपड़े में बैठ जाते हैं। इसलिए दोस्तों वॉशिंग मशीन की सर्विसिंग जो है वो टाइम पे करना बहुत ज़रूरी होता है। तो चलो दोस्तों, मैं आपको पूरा प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ कि वॉशिंग मशीन की सर्विसिंग कैसे की जाती है। तो चलो दोस्तों, यहाँ पे Samsung की सिल्वर नैनो वाली वॉशिंग मशीन है सिक्स के जी की। अभी बहुत दिन से इसकी सर्विसिंग नहीं की गई है, अंदर काफ़ी इसमें गंदगी भरी हुई है। तो चलो अभी पूरा प्रैक्टिकली आपको दिखा देता हूँ कि इसकी सर्विसिंग कैसी की जाती है। इसका डोर ओपन करने के बाद जो ये दे, देख सकते हैं नीचे जो बॉटम में पल्सेटर है दोस्तों, उसको पल्सेटर बोलते हैं। जो गोल चक्र की तरह दिख रहा है उसको पल्सेटर बोलते हैं। पहले सबसे हमें पहले वो पल्सेटर निकालना है, उसके ऊपर एक कैप लगा हुआ है। अभी आपको पूरा प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ। ये जो कैप है, ये कैप को आप स्क्रू ड्राइवर या टेस्टर से निकाल सकते हैं, बहुत आसान है। इसको निकाल के उसके अंदर एक नट बोल्ट नट रहता है, उस नट को हमें निकालना है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों अंदर कितनी गंदगी भरी हुई है। अभी दोस्तों हमें यहाँ पे ये नट निकालना है। ये जो नट है हमें यहाँ पे इस बॉक्स टाइप से, बॉक्स टाइप वाला जो स्पैनर है उससे निकालना है। दूसरा भी स्पैनर आप वहाँ पे यूज़ कर सकते हो, लेकिन मेरे पास ये अभी बॉक्स टाइप स्पैनर है तो मैं इससे निकाल रहा हूँ क्योंकि ये आसान हो जाएगा निकालने के लिए हमें। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं ये नट यहाँ पे निकल गए हैं। अभी ये निकल नट निकलने के बाद दोस्तों ये जो नीचे पल्सेटर है उसको हमें खींच के निकालना है। ये बहुत मुश्किल काम नहीं है। यहाँ से आप बीच में उसको पकड़ के आराम से ऊपर हिला के, थोड़ा इधर उधर हिला के ऊपर खींच सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे वो पूरा जाम हो गया है, इसकी वजह से जल्दी नहीं निकलेगा, लेकिन ये आसानी से निकल गया है। ये देख सकते हैं यहाँ पे कितना गंदा हो गया है। यही गंदगी पूरा ऊपर बाद में ऊपर आ जाती है, नहीं तो इसकी वजह से कपड़ों में बदबू आ जाती है, स्मेल ख़राब स्मेल आ जाती है। और ये जो साइड का जो फिल्टर है इसको भी हमें साफ़ करना है, इसको भी हम खाली इसको प्रेस करके निकाल सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कितना गंदा हो गया है अंदर से, बहुत मिट्टी के छोटे-छोटे कण और जो कपड़ों के जो धागे निकले हुए थे रहते हैं वो सभी इसी में जाके बैठ जाते हैं। बाद में क्या होता है कि इसके इसकी वजह से जो ड्रम है, इस धागों की वजह से ड्रम की घूमने की जो गति है वो गति कम हो जाती है। ये जो पल्सेटर है, पल्सेटर के ऊपर हम थोड़ा हार्पिक डाल देते हैं। यहाँ पे हार्पिक की जगह पे दूसरा भी कोई लिक्विड क्लीनर आप यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे अभी हार्पिक यूज़ कर रहा हूँ। या इसके बाद में आप एक ब्रश लेके उसको ब्रश से अच्छी तरह से घिसना चाहिए उसको, क्योंकि यहाँ पे जो क्षार के जो पत्थर रहते हैं वो यहाँ पे जाम हो गए हैं पूरे, नहीं इतने आसानी से वो निकलने नहीं वाले हैं। इसलिए थोड़ा पानी में पानी में उसको भिगो के उसको अच्छी तरह से अच्छी ब्रश से उसको साफ़ कर देना, उसको पानी डाल के।
ये पल्सेटर के बाद दोस्तों ये जो फ़िल्टर है, ये फ़िल्टर को भी आप अंदर से और बाहर से दोनों से, दोनों साइड से उसको अच्छे तरह से ब्रश से उसको साफ़ करना है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कपड़ों के जो धागे निकले हुए रहते हैं ये इसमें जाके फंस जाते हैं। इसको भी अच्छे तरह से हमें साफ़ करके लेना है। बाद में दोस्तों ये जो वॉशिंग मशीन के अंदर जो बॉटम है, यानी कि जहाँ पे, जहाँ से हमने पल्सेटर निकाला था उसके जो नीचे का हिस्सा है वहाँ पे भी लिक्विड डाल के, सॉरी हार्पिक डाल के यहाँ पे ब्रश से अच्छी तरह से साफ़ करके लेना है हमें। यहाँ पे भी जो क्षार है, जो पानी के क्षार है यहाँ पे, उनका भी यहाँ पे पत्थर जमा हुआ है और जो बाकी के मिट्टी के जो यहाँ पे कण है वो सब यहाँ से निकल जाते हैं अगर आप ब्रश से उसको अच्छी तरह से साफ़ करोगे तो। ब्रश से साफ़ करने के बाद उसको पानी डाल के उसको अच्छी तरह से धो लेना है दोस्तों। धोने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो अंदर जो पानी है वो जो पानी है यहाँ पे आपको पानी स्पिन पे लगा के उसको वॉशिंग मशीन को चालू करके स्पिन पे लगा के वो पानी आप बाहर निकाल सकते हैं। बाद में यहाँ का होने के बाद दोस्तों हमने जहाँ से फ़िल्टर निकाला था यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कितना गंदा हो गया है पूरा सब। यहाँ पे आप ब्रश के ऊपर देख सकते हैं, वहाँ पे भी थोड़ा ब्रश से हमें साफ़ करके लेना है, क्योंकि जहाँ पे फ़िल्टर लगवाते हैं उधर से भी अगर अच्छे तरह से साफ़ हो जाएगा तो बाद में कोई दिक्कत नहीं आ जाएगी। बाद में दोस्तों इसमें पानी डाल के अच्छी तरह से उसको धोना है, क्योंकि जो अंदर की जो गंदगी है वो पूरी यहाँ से निकल जाएगी। इसको धोने के बाद दोस्तों अंदर जो पानी जमा होता है वॉशिंग मशीन में, उसको वॉशिंग मशीन ऑन करके आप स्पिन पे लगवा के वो जो पानी है वो पानी वहाँ पे निकल सकते हैं, निकाल सकते हैं आप लोग। ये सब होने के बाद दोस्तों जहाँ से हमने पल्सेटर निकाला था, पल्सेटर को वैसे ही फिट करना है अच्छी तरह से। ये बहुत आसान है बिठाना, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। पल्सेटर बिठाने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो हमने एक नट निकाला था उस नट को अच्छी तरह से फिट करना है, क्योंकि अगर वो लूज़ रह गया तो क्या होगा, जो पल्सेटर है नीचे का वो हिल जाएगा, हिलता रहेगा और ज़ोर ज़ोर से आवाज़ आ जाएगी वॉशिंग मशीन के अंदर से जब आप वॉशिंग मशीन ऑन करोगे तो। इसलिए इस नट को अच्छी तरह से स्पैनर से फिट करके लेना है। ये फिट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो हमने ऊपर का जो कैप निकाला था वो कैप उसमें वापस लगवाना है, नहीं तो क्या हो गया, क्या होगा, जो आपके छोटे-छोटे जो कपड़े हैं वो अंदर फंस भी सकते हैं। इसलिए कि इसलिए इस कैप को लगवाना भी बहुत ज़रूरी है। बाद में यहाँ पे पल्सेटर फिट करने के बाद दोस्तों जो हमने एक फ़िल्टर निकाला था वो फ़िल्टर भी यहाँ पे बाद में अच्छे तरह से उसको साफ़ करके वापस जैसा है वैसे वहाँ पे लगवाना है। इस फ़िल्टर को आप खाली प्रेस करके ज़ोर से दबाओगे तो अपने आप फिट हो जाएगा। ये देख सकते हैं दोस्तों हमारी वॉशिंग मशीन की पूरी सर्विसिंग हो गई है। इस तरह आप अपने वॉशिंग मशीन की सर्विसिंग आप आपके घर पे ही खुद करवा सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने पूरा प्रैक्टिकली देख लिया है कि वॉशिंग मशीन की सर्विसिंग कैसी की जाती है। दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, साथ में सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाइए, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। और दोस्तों अगर washing machine, AC, fridge, RO filter इन जैसे इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों की अगर आपको रिपेयरिंग सीखना चाहते हो या रिपेयरिंग सीख रहे हो तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, जिससे आप रिपेयरिंग के नए नए ट्रिक्स आप सीख सकते हो। धन्यवाद।